तो बिहार बीएड एंट्रेंस एग्जाम 2024 के एडमिशन की प्रक्रिया अब अंतिम चरण में पहुंच चुकी है, यानी कि थर्ड काउंसलिंग की प्रक्रिया भी समाप्त हो चुकी है। अब बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जो कि स्पॉट काउंसलिंग का इंतज़ार कर रहे हैं, उन्हें लगता है कि सीटें खाली है और ऐसी स्थिति में स्पॉट काउंसलिंग के तहत उनको मौका मिल सकता है। साथियों, कल 7 सितंबर यानी कि बिहार बीएड एंट्रेंस एग्जाम के लिए थर्ड काउंसलिंग की अंतिम तिथि थी और सभी एडमिशन की प्रक्रिया जो है अब पूरी कर ली गई है। अब अगर सीटें बची हुई है उसके लिए स्पॉट काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू होने वाली है। लेकिन इसी बीच आप बहुत जगह पे देखे होंगे कि कहीं पे बताया जा रहा है कि 4000 सीट खाली है स्पॉट के लिए, कहीं पे 6000, कहीं पे 7000, यानी अलग-अलग आप चैनलों को भी देखेंगे तो वहाँ पे ये चीज़ें आप सभी को अपडेट दी जा रही है कि इतनी सीटें स्पॉट के लिए खाली है। लेकिन सच्चाई क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। सच्चाई यह है कि अभी तक एलएनयू की ओर से यह बात की पुष्टि नहीं किया गया है कि अभी आपका स्पॉट एडमिशन होगा। अभी इस बात की भी पुष्टि नहीं हुआ है कि स्पॉट एडमिशन होगा, लेकिन जो सभी लोग हैं वह सिर्फ अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सीटें नहीं भर पाई है, वैसी स्थिति में आपका स्पॉट होगा। और स्पॉट होना भी चाहिए क्योंकि सीटें अभी भी खाली है। बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं जहां पे बच्चों का एडमिशन नहीं लिया गया है और कहीं ना कहीं उनसे 2 लाख, 2.5 लाख, 3 लाख तक फी मांगा गया है, क्योंकि वे लोग पहले ही स्पॉट एडमिशन के नाम पे अपना डॉक्यूमेंट और पैसा स्टूडेंट से ले लिए हैं। तो ऐसी स्थिति में स्पॉट एडमिशन तो होना चाहिए, लेकिन अभी आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। इंतज़ार क्यों करना पड़ेगा? क्योंकि ललित नारायण मिथिला यूनिवर्सिटी ने अभी तक कोई अपडेट नहीं दिया है। आज के न्यूज़पेपर को भी आप देखेंगे तो कहीं भी किसी भी न्यूज़पेपर में आपका स्पॉट काउंसलिंग का जिक्र नहीं किया गया है कि कितनी सीटों पे आपकी स्पॉट काउंसलिंग होगी। लेकिन कुछ लोग जो है व्यू के लिए बता रहे हैं कि 4000 सीटें खाली है, 5000 सीटें खाली है, 6000 सीटें खाली है, जो कि गुमराह करने वाली बातें हैं। वैसे बातों पर आप ध्यान बिल्कुल ना दें। आप सभी को ऑथेंटिक न्यूज़ का इंतजार करना है और ऑथेंटिक न्यूज़ आपको कहाँ से मिलेगा तो जो एलएनयू का ऑफिशियली वेबसाइट है यहाँ से अपडेट आपको मिलती रहेगी। अभी आप देखेंगे इस वेबसाइट के ऊपर यानी सुबह में, तो यहाँ पे अभी कोई भी अपडेट आपका नहीं आया है, कोई भी नोटिस नहीं आया है। यह आपका जो है थर्ड काउंसलिंग की जो प्रक्रिया थी उसी का आप यहाँ पे देख सकते हैं, जो डेट वगैरह है सब उसी का मेंशन है। अब स्पॉट काउंसलिंग की प्रक्रिया अगर शुरू होगी तो उसमें विलंब क्यों हो रहा है, कब तक शुरू हो सकता है, कौन कौन भाग ले सकते हैं, इसके ऊपर बात करते हैं। देखिए, कल 7 सितंबर था और 7 सितंबर तक जो भी एडमिशन हुआ होगा उसकी रिपोर्ट जो है सभी कॉलेज जो है कल देर रात जो है एलएनयू को भेज दिया होगा। यानी कि किस कॉलेज में कितना एडमिशन हो गया है और उस कॉलेज में कितनी सीटें खाली है। यानी कि मान लीजिए किसी कॉलेज में 100 सीटें है और मान लीजिए उसमें 80 सीटें पर एडमिशन हो गया, तो वह कॉलेज अपना रिपोर्ट एलएनयू को सौंपेगा कि हमारे कॉलेज में 20 सीटें खाली है। हर कॉलेज अपना अपना वहाँ पे जो भी सीट वैकेंट सीट होगा उसका डिटेल जो है एलएनयू को भेजेगा और एलएनयू क्या करेगा, उसको अपनी वेबसाइट के ऊपर अपडेट करेगा। यानी कि जो उसका ऑफिशियली वेबसाइट है आप देखेंगे तो यहाँ पे वेबसाइट के ऊपर वह मेंशन करेगा और एक पीडीएफ फॉर्म में आपको यहाँ पर शेयर भी करेगा कि किस कॉलेज में कितनी सीटें खाली है। उसके ऊपर स्पॉट के लिए एक नोटिस जारी किया जाएगा कि हाँ इतना तारीख से लेके इतना के बीच में आप जाके स्पॉट एडमिशन ले सकते हैं और स्पॉट एडमिशन के लिए कुछ इंस्ट्रक्शन भी दिया जाएगा कि इसे आपको फॉलो करना है।
हालांकि ये सभी बातें अभी बाद की बातें हैं, क्योंकि अभी भी आप किसी भी न्यूज़पेपर के माध्यम से स्पॉट काउंसलिंग का जिक्र नहीं सुने होंगे और न ही कितना सीट वैकेंट है इसकी आप सूचना सुने होंगे। एक और सवाल यहाँ पे उठता है कि आप ध्यान रखिएगा कि कल एडमिशन की समाप्ति हो गई। अगर मान लेते हैं कि थर्ड काउंसलिंग के बाद भी एडमिशन को क्लोज किया जाता, अगर सीटें भर जाती तो न्यूज़पेपर के माध्यम से आर्टिकल आपको देखने को मिल जाता कि जो बीएड में एडमिशन के लिए थर्ड काउंसलिंग में ही पूरी सीटें जो है फुल हो गई। तो यहाँ से यह अंदाज़ा लगता है कि जो बीएड में एडमिशन के लिए आपका थर्ड काउंसलिंग है उसके बाद भी सीटें आपकी फुल नहीं हो पाई है। अब जितनी भी सीटें हो, देखिए हम लोग सिर्फ एक अंदाज़ लगा सकते हैं कि इतना सीटें खाली है, कोई कर सकता है दो हज़ार सीटें खाली है, कोई तीन हज़ार, कोई चार हज़ार, कोई पाँच हज़ार कर सकता है, लेकिन ऑथेंटिक क्या है इसकी सूचना आज संभवतः शाम तक एल के वेबसाइट पे आ जाना चाहिए। अगर स्पॉट काउंसलिंग की जब प्रोसेस शुरू होगी तो वह आज तक या कल तक नौ तक आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और मुझे भी लगता है कि मे बी आपका दस जो सितंबर है वहाँ से एडमिशन की प्रक्रिया आपकी पूरी होगी और आपका पंद्रह सितंबर तक ये प्रोसेस चलेगा। यानी कि एल के एल की ओर से जो नोटिस आएगा वो पंद्रह सितंबर से पहले पहले स्पॉट काउंसलिंग की प्रक्रिया को पूरा करने का यहाँ पे लक्ष्य रखा जाएगा। इस बात को आपको ध्यान रखना है। तो कितनी वैकेंसी सीटें हैं, कल शाम तक कॉलेज क्या किया होगा, अपना रिपोर्ट एल को सौंप दिया होगा। अब एल जो है अपनी वेबसाइट पर सारे चीज़ों को अपडेट करेगा। हर कॉलेज बाई कॉलेज करना है कि किस कॉलेज में कितनी सीटें खाली है और उसका पीडीएफ फॉर्म में वेबसाइट पर जो है अपलोड करेगा और उसके साथ साथ स्पॉट काउंसलिंग के लिए जो आपका दिशा निर्देश होगा उसको भी जारी करेगा। तो इसलिए आप सभी को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इतना दिन आप इंतज़ार किए हैं, बस कुछ घंटों की बात है या आज तक आप वेट कर लीजिए, सारी चीज़ें जो है आपकी क्लियर हो जाएगी। सीटें अगर बची हुई है तो कितनी सीटें बची हुई है, फिर आपको कैसे एडमिशन लेना है, किस कॉलेज में जाना है, ये सभी चीज़ें आपको बताया जाएगा। जब नोटिस आएगी वहाँ पे हर एक प्रोसेस आपको बताया जाएगा। हम ये वीडियो बनाना नहीं चाहते थे, लेकिन आप सभी के बहुत ही ज़्यादा कमेंट आ रहे थे कि सर बताइए कि बहुत लोग कह रहे हैं कि पाँच हज़ार सीटें खाली है, कोई लोग कह रहे हैं छः हज़ार सीटें खाली है, आखिर सही क्या है। तो हमारे पास अगर कोई अपडेट नहीं होगी तो फिर हम आपको क्या बताएंगे, इसलिए हम वीडियो नहीं बना रहे थे। लेकिन अंततः आप सभी के बहुत ही ज़्यादा मैसेज आने की वजह से मुझे ये वीडियो बनाना पड़ा कि आप सभी थोड़ा सा सब्र कीजिए, यानी कि जो भी होगा आप इस वेबसाइट पर देखते रहिएगा, ऑथेंटिक न्यूज़ आपको यहीं से मिलेगा जो भी अपडेट आएगी। बाकी लोग क्या है कि व्यू के लिए अपना खेल खेल रहे हैं कि इतना सीटें खाली है उतना सीटें खाली है, कोई भी ऑथेंटिक न्यूज़ नहीं है। यहाँ तक समझिए कि एलन ने क्या किया है, अभी तक न्यूज़पेपर वालों को भी यह न्यूज़ नहीं दिया है, तो बाकी लोगों को कैसे पता चलेगा। इसलिए इस चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। थोड़ा सा वेट कीजिए, जैसे अपडेट आएगी हम अपने WhatsApp ग्रुप में आपको शेयर करेंगे और टेलीग्राम पर भी शेयर करेंगे, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप उसको ज्वाइन कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो नई अपडेट होगी आपके एडमिशन के प्रोसेस से लेके उसके साथ मिलते हैं। धन्यवाद।